हाँ जी बच्चों, तो माइक्रो इकोनॉमिक्स में यूनिट 2 जिसका नाम कंज्यूमर बिहेवियर है और जिसका आपके एग्जाम में 13 मार्क्स का वेटेज है, इसमें 4 चैप्टर थे और 4 में से first chapter utility and second chapter indifference curve. अब थर्ड चैप्टर पे हम आ चुके हैं जिसका नाम है डिमांड। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस चैप्टर का नाम डिमांड है, इसका आपके एग्जाम में काफी अच्छा वेटेज है। माइक्रो इकोनॉमिक्स में सबसे ज्यादा वेटेज रखने वाले चैप्टर में से एक चैप्टर है आपका ये डिमांड, काफी अच्छा इसका वेटेज रहता है। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को, चैप्टर नंबर 3 डिमांड। तो बच्चे जैसे ही मैंने इस चैप्टर का नाम लिया डिमांड, तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके माइंड में यही आया, what is the meaning of demand. Demand का क्या मतलब है, डिमांड होता क्या है, किसे कहते हैं डिमांड। तो आइए मैं पहला क्वेश्चन आपसे यही पूछता हूं, what is the meaning of demand. तो आपके माइंड में आ रहा होगा किसी भी चीज को, किसी भी कमोडिटी को मांगना वो हमारा डिमांड होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप ऐसा सोचते हैं कि किसी भी चीज को, किसी भी कमोडिटी को मांग लेने से हमारा डिमांड में वो कंसीडर हो जाता है, तो आप बिल्कुल ये गलत है, बिल्कुल गलत आपका एक्सप्लेनेशन है। क्यों गलत है जरा समझिए आप। बच्चे आप एक मार्केट पे पहुंचे, एक शॉप पे पहुंचे, आप, आ, फेयर प्राइस शॉप पे पहुंच गए और वहां पे आप कहते हैं कि मुझे राइस दे दो। तो शॉपकीपर आपसे कहता है भाई कितने दूं, आप कहते हो जी राइस दे दो। शॉपकीपर कहता है भाई कितनी, आप कहते हो जी राइस दे दो। शॉपकीपर कहता है कितनी, आप कहते हो जी राइस दे दो। तो शॉपकीपर कहेगा सॉरी सर हम आपको नहीं दे सकते हैं कुछ भी, अब मैं, अब हमारी समझ से बाहर है, आप जा सकते हैं यहां से। तो आपके, आप अगर किसी कमोडिटी को आप मांग रहे हैं राइस को, तो क्या उस चीज को डिमांड में कंसीडर करा? उस चीज को डिमांड में कंसीडर नहीं करा। क्यों? क्योंकि आप राइस सिर्फ बोल रहे हो, आप पूरे दुकान से राइस लेने के लिए नहीं आए होंगे, आप पूरे जितने भी हर जगह अवेलेबल है आप राइस लेने नहीं आए हैं, आप बेसिकली राइस लेने नहीं आए हैं, राइस के साथ साथ उसकी एक पर्टिकुलर क्वांटिटी को आप बाय करने आए हैं। तो डिमांड कोई कमोडिटी आपकी नहीं हो सकती है, उस कमोडिटी की आप कोई स्पेसिफिक कोई पर्टिकुलर क्वांटिटी आप लेते हैं। आप क्या मांगते हैं मार्केट में जाते हैं तो आप कमोडिटी के साथ साथ में उसकी क्वांटिटी को लेकर आते हो या पूरी कमोडिटी को उठा के ले आते हो? आप उसकी क्वांटिटी को लेकर आते हो। तो डिमांड कोई कमोडिटी है या कमोडिटी की क्वांटिटी है? आप क्या मांगते हैं मार्केट में? आप कमोडिटी को मांगते हैं या उसको, उस कमोडिटी की क्वांटिटी को लेकर आते हैं? अगर आप शर्ट लेने गए तो आप शर्ट की क्वांटिटी लेकर आएंगे या पूरी शर्ट मार्केट से उठा के ले आएंगे? तो डिमांड में क्या आप डिमांड करते हैं, कमोडिटी या कमोडिटी की क्वांटिटी? आप क्या कंसीडर करते हैं? तो डिमांड क्या है, कमोडिटी है या कमोडिटी की क्वांटिटी? तो बेसिकली बच्चे आप 2 केजी राइस अगर ले रहे हैं तो वो 2 केजी आपकी डिमांड है, ना कि पूरी राइस आपकी डिमांड है। 5 केजी राइस लेंगे तो वो 5 केजी राइस आपकी डिमांड है। तो डिमांड क्या है?
क्वांटिटी ऑफ द कमोडिटी, उस कमोडिटी की जो क्वांटिटी जो आप ले रहे हैं उसको आप क्या कहते हैं? डिमांड कहते हैं। क्लियर है? दूसरी बात बच्चे, वो जो क्वांटिटी आप लेते हैं वो एक गिवन टाइम ऑफ पीरियड में होना चाहिए। वो किसमें होना चाहिए? एक गिवन टाइम ऑफ पीरियड में आपका होना चाहिए। गिवन टाइम ऑफ पीरियड क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल, इस समय मैं एक शॉप पे टू केजी राइस ले रहा हूं, तो उनसे मैं ये नहीं कह सकता कि मैं आपसे थाउजेंड केजी राइस का डिमांड कर रहा हूं। शॉपकीपर कहता है जी कैसे? मैं कहता हूं पहले बचपन से लेता जा रहा हूं, अब तक तो हो गए होंगे, या मैं आगे फ्यूचर में लेकर जाऊंगा तो इतने हो जाएंगे। नहीं, इन सबको डिमांड नहीं कहते हैं। पहले कितना लेके गए, आगे कितना लेके जाओगे, उस गिवन टाइम ऑफ पीरियड में जो आप ले रहे हो वही आपके डिमांड में कंसीडर करेंगे, ना कि आप आगे कितना लेके जाओगे उसको, ना कि आप पीछे कितना लेके गए हो उसको। तो एक गिवन टाइम ऑफ पीरियड में, एक गिवन टाइम ऑफ पीरियड में आप जो भी किसी कमोडिटी की क्वांटिटी को उसके गिवन प्राइस पर, गिवन प्राइस का मतलब क्या हुआ कि बच्चे आप एक मार्केट में पहुंचे, उन्होंने कहा कि जी आपने कहा जी शर्ट कितने की, उन्होंने कहा एट हंड्रेड रुपीज का है, आपने कहा कि जी हंड्रेड रुपीज के लगा रहे हो, तो शॉपकीपर क्या कहेगा आपसे? आपको नहीं देगा, वो आपको दुकान से भेज देगा। आपका फ्रेंड अगर साथ में है तो वही आपसे खुद कहेगा या तो ये सामान वामान तो लेना है नहीं और ऐसे टाइम पास करने आ जाता है। तो उस चीज को आपके डिमांड में कंसीडर नहीं कर रहा है, समझिएगा। अब आपने क्या कहा जी एक शर्ट दे दो, आपने यहां पर क्वांटिटी भी मेंशन कर दी है, लेकिन आप उसके गिवन प्राइस पर परचेस करने के लिए रेडी नहीं है, तो इसको भी डिमांड में कंसीडर नहीं किया जाएगा। तो डिमांड होने के लिए क्या-क्या चीज जरूरी है? एक तो कमोडिटी नहीं, कमोडिटी की क्वांटिटी मेंशन्ड हो, और उस क्वांटिटी को आप एक गिवन टाइम ऑफ पीरियड में लेने चाहिए, और उस में आप उसको उसके गिवन प्राइस पर आप उसको बाय करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप डिमांड में कंसीडर होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप मार्केट में कोई सामान जब खरीदते हो, जब डिमांड करते हो, तो कैसे करते हो आप डिमांड? घर में भी आप करते हैं, किस चीजों को मांगते हैं, लेकिन घर में उसको डिमांड में कंसीडर नहीं किया जाएगा, क्योंकि उस समय आप जो है बाय नहीं करते उसको उसके गिवन प्राइस पर। तो डिमांड के लिए जो कंपलसरी कंडीशन है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप किसी कमोडिटी की क्वांटिटी को उसके गिवन प्राइस पर गिवन टाइम ऑफ पीरियड में जो भी आप बाय करने का डिसीजन लेते हैं वो आपकी डिमांड में कंसीडर होता है। फॉर एग्जांपल, एक शॉप पे गए जी टू के जी राइस दे दो, टू के जी के पेमेंट करिए, टू के जी मेरी डिमांड है, मैं घर पे गया। तो यहां पर क्या हुआ, कमोडिटी राइस, उसकी क्वांटिटी मेंशन है टू के जी, उसका जो गिवन प्राइस है उस पर मैंने उसको बाय करा, और एक गिवन टाइम ऑफ पीरियड में मैं टू के जी ले रहा हूं, पीछे कितना लेके गया आगे कितना लेके जाऊंगा उसको कोई लेना देना नहीं है, ये मेरा क्या डिमांड में कंसीडर हो जाएगा। तो डिमांड की प्रॉपर डेफिनेशन क्या है उस पे आते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन में आपको डिमांड क्या होता है, तो डिमांड के लिए कमोडिटी नहीं, कमोडिटी की क्वांटिटी मेंशन होनी चाहिए।
एक गिवन टाइम ऑफ पीरियड में गिवन प्राइस पर परचेस करने के लिए आप रेडी होने चाहिए, उसको हम डिमांड कहते हैं। क्लियर है? तो what is the meaning of demand? Demand is the quantity of a commodity. Demand is the quantity of a commodity that a consumer is, देखिए क्या कह रहा है, demand is the quantity of a commodity. Demand क्या है? कमोडिटी है या क्वांटिटी है? क्वांटिटी है। तो demand is the quantity of a commodity that a consumer is willing and able to buy at each possible price during a given period of time. समझ रहे हैं इस चीज को? क्लियर है बच्चे? तो डिमांड के बारे में आप जरा समझिए कि क्या है डिमांड। तो demand is the quantity of a commodity that a consumer is willing and able to buy at each possible price during a given period of time. तो यहां पर demand is the quantity, demand is the quantity of a commodity that a consumer is willing and able to buy of each possible price during given period of time. तो हर टर्म्स को हमें इन्वॉल्व करने की यहां पर नीड है, तभी हम प्रॉपर डेफिनेशन को लिख पाएंगे। अब बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम आगे बढ़े। तो जैसा आप अपने सामने नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू क्या है आपका? Explain law of demand with the help of a demand schedule and diagram. बच्चे लॉ ऑफ डिमांड को आपको एक्सप्लेन करना है, सिद्धांत भी कह सकते हो आप, मांग का सिद्धांत, मतलब प्रिंसिपल ऑफ डिमांड, नियम, मांग का नियम कहते हैं इसको हिंदी में। मतलब कि जो डिमांड हम करते हैं उसका क्या प्रिंसिपल होता है, उसके क्या सिद्धांत होते हैं, क्या इसके लॉ होते हैं, लॉ ऑफ डिमांड। तो बच्चे जनरली आप देखिए इसको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल से हम लेके चलते हैं। मान लीजिए आप जनरली हम डिमांड जब करते हैं तो हम किस तरीके से बिहेव करते हैं। तो बच्चे जब भी हम किसी भी कमोडिटी की डिमांड करते हैं तो डिमांड करते टाइम पर हम एक और चीज को ध्यान में रखते हैं। एक और चीज की एंट्री हो रही है अब यहां पर, एक और चीज का हम ध्यान रखेंगे जब भी हम डिमांड करते हैं। वो क्या है जिसका हम ध्यान रखते हैं? वो बच्चे कभी भी किसी भी कमोडिटी का जब हम डिमांड करते हैं तो वहां पर एक और चीज का हम बड़े ध्यान से देखते हैं, वो है उस कमोडिटी की प्राइस। तो डिमांड करते टाइम पर उसके प्राइस को भी देखा जाता है। और जनरली हमारा बिहेवियर कैसा होता है डिमांड का, प्रिंसिपल क्या है डिमांड का, सिद्धांत क्या है, लॉ ऑफ डिमांड क्या है। जब प्राइस किसी भी कमोडिटी की, कोई भी कमोडिटी एक्सपेंसिव होती है, प्राइस ज्यादा होती है या प्राइस इंक्रीज होती है, चीजें महंगी हो रही होती है मार्केट में, तो उसकी डिमांड हम क्या करते हैं, उसकी डिमांड को हम कम कर देते हैं।
कोई स्पेसिफिक वेजिटेबल मार्केट में महँगी हो रही है तो लोग क्या करते हैं, उसकी डिमांड कम कर देते हैं। ऑनियन मार्केट में उसके रेट बढ़ते जा रहे हैं तो रेस्टोरेंट वगैरह पे आप देखते हैं कि उसकी जगह पर आपको दूसरा सब्स्टिट्यूट ऑनियन नहीं होता है, तो उसकी जगह पर आपको दूसरे मूली, मूली वगैरह या फिर खीरा वगैरह, इन सब चीजों को सलाद में यूज करते हैं, सैलेड में। तो बच्चे आप यहाँ पे देखें कि जब किसी भी कमोडिटी की प्राइस अगर इंक्रीज होती है, एज अ कंज्यूमर आप बताइए आप कैसे बिहेव करेंगे उस कमोडिटी को लेकर के, आप उसकी डिमांड को क्या करोगे, कम करोगे। तो देखिएगा लॉ ऑफ डिमांड को समझाने के लिए एक चीज जरा समझिए। यहां पर मैं लिख रहा हूं प्राइस और यहां पर मैं लिख रहा हूं डिमांड, ठीक है। कोई भी एक कमोडिटी है पर्टिकुलर, मान लीजिए कमोडिटी एक्स है, अगर इसकी प्राइस इंक्रीज होगी तो इसकी डिमांड क्या होगी मार्केट में? प्राइस अगर इसकी बढ़ जाए एक्स की, तो इसकी मार्केट में डिमांड लोग क्या करेंगे, कम करेंगे। तो बच्चे आप देखिए प्राइस जिस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, प्राइस जिस जिस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, डिमांड उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा है। क्लियर है बच्चे? इस चीज का जरा ध्यान रखें, प्राइस जिस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, डिमांड क्या कर रहा है, उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो हमेशा ध्यान रखिए, एक चीज जिस डायरेक्शन में चले दूसरे उसके अपोजिट डायरेक्शन में चले, इसको अपोजिट रिलेशन भी कहते हैं, इसको हम नेगेटिव रिलेशन भी कहते हैं, इसको हम इनडायरेक्ट रिलेशन भी कहते हैं, इसको हम इनवर्स रिलेशन भी कहते हैं। अगर एक जिस डायरेक्शन में जा रहा है दूसरा उसका इनवर्स जाए, दूसरा उसका अपोजिट जाए, तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम जो है नेगेटिव रिलेशन भी कहते हैं, इसको हम इनवर्स रिलेशन भी कहते हैं। क्लियर है बच्चे, समझ रहे हैं आप, कोई डाउट? तो ये हमारे पास में आप देख रहे हैं कि प्राइस में जिस डायरेक्शन में चेंज आ रहा है, डिमांड में उसके अपोजिट चेंज आएगा। क्लियर है बच्चे, समझ रहे हैं? तो इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम अपोजिट रिलेशन कहेंगे, नेगेटिव रिलेशन कहेंगे। अब बात करते हैं हम प्राइस की। तो प्राइस अगर डिक्रीज हो जाए, प्राइस अगर डिक्रीज हो जाए, क्लियर है, तो इसकी डिमांड जो है, डिमांड इसकी क्या होगी, डिमांड इसकी इंक्रीज हो जाएगी। क्लियर है बच्चे, समझ रहे हैं? प्राइस अगर डिक्रीज हो जाए तो डिमांड क्या होगी इसकी, डिमांड इसकी कोई भी कमोडिटी हो, अगर वो सस्ती होती है, अगर उसकी प्राइस कम हो रही होती है मार्केट में, तो उसकी डिमांड हम क्या करते हैं, उसकी डिमांड मार्केट में बढ़ जाती है, क्योंकि एक कंज्यूमर का नेचर ये होता है कि कंज्यूमर महंगी चीजों को कम खरीदता है और जो चीजें सस्ती रहती हैं उनको ज्यादा खरीदता है। तो अगर प्राइस कम हो तो डिमांड क्या होगी, डिमांड बढ़ जाएगी। क्लियर है? तो देख रहे हैं प्राइस जिस डायरेक्शन में मूव कर रहा है डिमांड उसके अपोजिट। तो आप देख रहे हैं अगर प्राइस इंक्रीज हो रहा है तो डिमांड डिक्रीज, और प्राइस अगर डिक्रीज हो रहा है तो डिमांड इंक्रीज। तो प्राइस जिस डायरेक्शन में मूव करेगा डिमांड उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगा। तो डिमांड में क्या चेंज आएगा ये डिपेंड करता है उस कमोडिटी के प्राइस में क्या चेंज आ रहा है। डिमांड में उसके प्राइस में जो चेंज आ रहा है उसका इनवर्स चेंज आएगा। प्राइस अगर इंक्रीज हो रही है तो डिमांड डिक्रीज होगी, और प्राइस अगर डिक्रीज हो रही है तो डिमांड उसकी इंक्रीज होगी। तो यहां पर बोलेंगे there are inverse relationship between price of the given commodity and demand of the given commodity. किसी भी कमोडिटी के प्राइस और उसके डिमांड में इनवर्स रिलेशन होता है। अगर उसकी प्राइस इंक्रीज होती है तो उसकी डिमांड कम हो जाती है, और प्राइस कम होती है तो मार्केट में डिमांड बढ़ जाती है। तो इसमें बोलते हैं इनवर्स रिलेशन, नेगेटिव रिलेशन। आइए इसको एक जरा शेड्यूल से हम समझते हैं। शेड्यूल में क्या, explain law of demand with the help of the demand schedule. बच्चे आप प्राइस ले लिया मैंने और मैंने क्वांटिटी डिमांडेड फॉर पर केजी ले लिया। जब दस रुपए प्राइस है तो आप वन केजी ले रहे हो, और जैसे प्राइस डिक्रीज हो रही है आठ रुपए हो गया तो आप डिमांड बढ़ा रहे हो, प्राइस कम हो रहा है डिमांड बढ़ा रहे हो, प्राइस कम हो रहा है डिमांड बढ़ा रहे हो। तो प्राइस अगर डिक्रीज हो रही है तो डिमांड क्या कर रहे हो, इंक्रीज कर रहे हो। तो ये लॉ ऑफ डिमांड को रिप्रेजेंट करता है। ये बता रहा है कि एक कंज्यूमर का बिहेवियर क्या होता है। किसी भी कमोडिटी की प्राइस में जिस डायरेक्शन में चेंज आता है डिमांड में उसके इनवर्स चेंज आता है। प्राइस अगर फॉल हो तो जो कंज्यूमर उसकी डिमांड इंक्रीज करते हैं, और प्राइस अगर डिक्रीज हो तो डिमांड इंक्रीज करते हैं, और प्राइस अगर इंक्रीज हो तो डिमांड फिर डिक्रीज कर देते हैं। तो हमने शेड्यूल से समझा इस चीज को, जरा इसको हम अब डायग्राम से समझते हैं। डायग्राम में देखें आप, ये डिमांड कर्व, आपको पता है नेगेटिव रिलेशन हो गया। दो चीजें हैं डायग्राम बनाएंगे, दो चीजों का रोल है, एक तो प्राइस का और एक क्वांटिटी डिमांडेड का, कितनी डिमांड आप कर रहे हो। तो प्राइस को मैं वाई एक्सिस पे रिप्रेजेंट कर रहा हूं और क्वांटिटी डिमांडेड को मैं एक्स एक्सिस पे रिप्रेजेंट कर रहा हूं। और आपको पता है कि प्राइस में और डिमांड में रिलेशन कैसा है, नेगेटिव रिलेशन है, इनवर्स रिलेशन है। तो कभी भी दो चीजों में इनवर्स रिलेशन होता है तो डायग्राम नेगेटिव स्लोप का बनता है। और नेगेटिव स्लोप का डायग्राम क्या होता है, left to right downward, left to right downward. तो ये लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड बनेगा। This, this is demand curve, DD. आइए प्रूफ करते हैं। एक प्राइस है, इस पे ये क्यू क्वांटिटी डिमांड कर रहे हैं। अगर प्राइस में बढ़ा दूं P1, तो डिमांड क्या हो गया? Q1, demand कम हो गया। और प्राइस अगर मैं कम कर दूँ तो डिमांड मैं बढ़ा दूँगा। क्लियर है, समझ गए? तो प्राइस अगर मैं बढ़ाता हूँ तो डिमांड क्या हो गया? कम। और प्राइस अगर मैं कम कर दूँ, देखिएगा फिर से मैं बनाता हूँ डायग्राम, आप अच्छे समझिए इस चीज को। डिमांड कर्व पर डायग्राम बना रहे हैं हम, दिस वाई एक्स ओ, और ये वाई एक्सिस प्राइस को रिप्रेजेंट करेगा और ये आपके क्वांटिटी डिमांडेड को। और डिमांड कर्व नेगेटिव स्लोप का बनेगा, left to right downward, this is demand curve. ये प्राइस है, ये क्वांटिटी है। क्लियर है? अब प्राइस अगर बढ़ जाए, ठीक है ना, क्लियर है, तो डिमांड क्या हो जाएगा? कम। देख रहे हैं, प्राइस अगर बढ़ जाए तो डिमांड कर्व को टच के नीचे, नीचे आओ। आपको पता है एक्सिस पे जितना आगे बढ़ोगे बढ़ेगा, जितना पीछे आओगे कम होगा। तो प्राइस अगर बढ़ जाए तो कर्व को टच करके नीचे आओ तो डिमांड क्या हुआ? कम। प्राइस अगर कम हो जाए, ये P1 है, मान लीजिए P2 price कम हो जाए तो डिमांड कर्व को छू के नीचे आओ तो डिमांड क्या हो गया? प्राइस कम हो तो डिमांड क्या हो गया? डिमांड देखिए बढ़ गया। तो आप डायग्राम में समझिए, प्राइस अगर मैं बढ़ा रहा हूं तो डिमांड कम और प्राइस कम कर रहा हूं तो डिमांड ज्यादा। तो ये लॉ ऑफ डिमांड का डायग्राम हो गया और ये इसका शेड्यूल हो गया। आइए जरा इसको हम, अभी तक तो क्या समझ में आया आपको लॉ ऑफ डिमांड में प्रिंसिपल डिमांड का सिद्धांत क्या है? तो डिमांड किसी भी कमोडिटी का उसके प्राइस पे डिपेंड करता है, और प्राइस अगर उसके इंक्रीज हो तो उसकी डिमांड हम डिक्रीज हो जाती है, कम करते हैं, और प्राइस जब डिक्रीज हो तो डिमांड हम बढ़ा देते हैं उसकी। तो ये समझ में आया कि किसी भी कमोडिटी के प्राइस और उसके डिमांड में इनवर्स रिलेशन होता है, नेगेटिव रिलेशन होता है, अपोजिट रिलेशन होता है। और डिमांड कर्व कैसा बनता है? लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड, जैसा आप अपने सामने देख रहे हैं। आइए जरा इसकी थ्योरी को जरा पढ़ें। हाँ जी बच्चे देखिए, इसके जरा, अ, थियरी पे आते हैं। Question number second, explain the law of demand with the help of a demand scheduled. तो लॉ ऑफ डिमांड में हमारे पास में यही है, अ, समझने को कि किसी भी कमोडिटी की डिमांड उसके प्राइस पर डिपेंड करता है। अगर किसी भी कमोडिटी का प्राइस इंक्रीज हो जाए तो डिमांड डिक्रीज हो जाएगी, और प्राइस जब डिक्रीज हो तो डिमांड उसकी इंक्रीज हो जाएगी। इसका मतलब ये हुआ प्राइस जिस डायरेक्शन में मूव करेगा डिमांड उसके अपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगा। तो प्राइस और डिमांड के बीच में अपोजिट रिलेशन होता है, इनवर्स रिलेशन होता है, नेगेटिव रिलेशन होता है। क्लियर है? लेकिन ये भी ध्यान रखने की जरूरत है आपको कि किसी भी कमोडिटी की डिमांड में जो चेंज आ रहा है वो उसकी प्राइस की वजह से ही। कई बार ऐसा होता है कि किसी कमोडिटी के डिमांड में जो चेंज आता है उसमें कोई अदर फैक्टर का रोल होता है। कैसे? फॉर एग्जांपल वेदर, गर्मियों का मौसम आ गया तो आइसक्रीम की डिमांड बढ़ गई, कोल्ड ड्रिंक की डिमांड बढ़ गई।
विंटर आ गया तो वूलन के डिमांड बढ़ गई। तो यहाँ पर बच्चे लॉ ऑफ डिमांड में जो हम डिस्कशन कर रहे हैं वो ये डिस्कस कर रहे हैं कि कमोडिटी की डिमांड में जो भी चेंज आ रहा है उसके पीछे रिस्पॉन्सिबल उसकी प्राइस ही है, अदर फैक्टर का कोई रोल नहीं है। यहाँ पर अदर फैक्टर को नहीं रखा गया है। लॉ ऑफ डिमांड में किसी कमोडिटी की प्राइस का उसके डिमांड में क्या इफेक्ट पड़ता है ये समझाया जा रहा है, अदर फैक्टर का इसमें कोई रोल नहीं है। Other factor remain same and constant आप बोल सकते हो। तो इनवर्स रिलेशन होता है किसी कमोडिटी के प्राइस का उसी के डिमांड पर। कैसे जरा देखिएगा। State of law of demand बताता है law of demand, the law of demand states other things remaining unchanged. Other things का मतलब समझ गया ना, बाकी चीजों को छोड़ दिया गया, वो अनचेंज्ड है। इसको भी डिटेल में पढ़ेंगे, इसके बाद वाले क्वेश्चन में लेंगे हम। Quantity demanded of a commodity are inversely related to the price of a commodity. किसी भी कमोडिटी की क्वांटिटी उसके प्राइस से इनवर्सली रिलेटेड होता है। अगर प्राइस इंक्रीज होगा तो डिमांड डिक्रीज, और प्राइस डिक्रीज होगा तो demand increase. In other words, demand for a commodity rise when price falls and its demand falls when price rise. Clear? Provided other factor remain unchanged. तो कह रहा है अदर वर्ड में कह रहा है, in other words the demand for a commodity rise when price falls and its demand falls when price is rise, provided other factor remains unchanged. Unchanged. Clear है बच्चे? तो जब किसी कमोडिटी की प्राइस जो है वो, वो कम होती है तो डिमांड बढ़ जाती है, और डिमांड कम कब होती है? जब उसकी प्राइस बढ़ जाती है। और इसमें अदर फैक्टर का कोई भी रोल नहीं है, उसे अनचेंज्ड मेंशन करना पड़ेगा। अदर फैक्टर को हम आने वाले क्वेश्चनों में पढ़ेंगे डिमांड में क्या है अदर फैक्टर। तो बच्चे, explain the law of demand with the help of the demand schedule. तो क्या है statement of a law of demand? The law of demand states other things remaining unchanged, quantity demanded of a commodity are inversely related to the price of a commodity. In the other word, demand for a commodity rise when price falls and its demand falls when price rise, provided other factors remain unchanged. तो ये बच्चे आपकी डिमांड की थ्योरी थी। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम आगे बढ़ते हैं। हाँ जी बच्चों, अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं, क्वेश्चन नंबर 3। और बच्चे क्वेश्चन नंबर 3 हमारा है explain the causes behind law of demand. जैसा कि अभी आपने लॉ ऑफ डिमांड का एक क्वेश्चन किया है कि लॉ ऑफ डिमांड किसे कहते हैं या प्रिंसिपल ऑफ डिमांड क्या होता है, तो आपने यहाँ पर यह समझा कि किसी भी कमोडिटी की जो डिमांड है वो उसके प्राइस पर डिपेंड करता है।
तो अगर उस कमोडिटी की प्राइस इंक्रीज हो और फिर एज अ कंज्यूमर का जो बिहेवियर होता है वो उसकी डिमांड को क्या कर देता है, कम कर देता है। और जब किसी भी कमोडिटी की प्राइस डिक्रीज हो तो उसकी डिमांड इंक्रीज हो जाती है उस कमोडिटी की। तो यहाँ पर आपने ये पढ़ा था कि अदर फैक्टर को अभी हमने रहने दिया था, अदर फैक्टर पे कोई डिस्कशन नहीं करा, अदर फैक्टर को अनचेंज रखा। अदर फैक्टर का मतलब हो गया किसी और रीजन से डिमांड का अफेक्ट होना, बट यहाँ पर किसी और रीजन को अभी हम इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं लॉ ऑफ डिमांड में। लॉ ऑफ डिमांड में किसी भी कमोडिटी के डिमांड में जो चेंज आ रहा है उसके पीछे हम उसके प्राइस का ही रोल रख रहे हैं, उसके पीछे हम उसके प्राइस का ही रोल रख रहे हैं। तो अगर उस कमोडिटी की प्राइस इंक्रीज हो जाए तो उसकी डिमांड डिक्रीज की जाए, और प्राइस डिक्रीज हो तो डिमांड उसकी इंक्रीज हो जाए। इस चीज को हम लॉ ऑफ डिमांड कहते हैं, जिसमें अदर चीजें क्या हो हमारी कांस्टेंट हो। ये हमने लॉ ऑफ डिमांड में पढ़ा। अब मेरा क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन नंबर थ्री, कि क्या रीजन है लॉ ऑफ डिमांड के, कॉजेस क्या है, मतलब ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है कि हम ज्यादा प्राइस पे, हाई प्राइस पे लो क्वांटिटी लेते हैं। ऐसा क्यों होता है कि हाई प्राइस पर हम लो क्वांटिटी लेते हैं और लो प्राइस पर हाई क्वांटिटी बाय करते हैं? ऐसा क्यों होता है जब प्राइस इंक्रीज होती है तो डिमांड डिक्रीज हो, या फिर जब प्राइस डिक्रीज होती है तो डिमांड इंक्रीज हो? ऐसा क्यों होता है? क्यों एक कंज्यूमर ज्यादा प्राइस पर कम बाय करता है और कम कीमत पर ज्यादा बाय करता है? ऐसा कंज्यूमर करता तो है, बट क्यों करता है? ये क्यों के लिए हमने क्वेश्चन नंबर थ्री को लिया है। तो explain the causes behind law of demand. जो लॉ ऑफ डिमांड अप्लाई होता है इसके पीछे क्या कॉजेस हैं, क्लियर है? क्यों कम प्राइस पर, क्यों जब प्राइस डिक्रीज होती है तो डिमांड इंक्रीज होती है, और जब प्राइस इंक्रीज होती है तो डिमांड डिक्रीज होने लग जाती है, क्यों, ऐसा क्या रीजन है? इसको ऐसे भी क्वेश्चन को पूछ सकते हैं आपसे, why is there inverse relationship between price of a commodity and its demand? Clear है बच्चे? इसमें आपसे ऐसे ही पूछ सकते हैं, why is, why is there inverse relationship between the price of a commodity and its demand? कि किसी भी कमोडिटी के प्राइस और उसकी डिमांड में इनवर्स रिलेशन क्यों होता है? प्राइस जब इंक्रीज होती है डिमांड डिक्रीज, और प्राइस जब डिक्रीज होती है डिमांड इंक्रीज क्यों होता है? ये आपसे पूछ रहा है। क्लियर है बच्चे? तो काफी अच्छा क्वेश्चन है। आइए इसके आंसर की तरफ आते हैं। बच्चे एक्चुअल में देखिएगा एक कंज्यूमर का नेचर क्या होता है, जरा इस चीज को पहले समझ लीजिए कि एग्जांपल तो समझिए आप। क्लियर है? एक कंज्यूमर जब भी किसी भी कमोडिटी को बाय करता है, जब किसी भी कमोडिटी को परचेज करता है, तो वो उसका क्या हिसाब रहता है, उसका नेचर कैसा रहता है, मतलब कि उसका बिहेवियर कैसा रहता है किसी भी कमोडिटी को लेकर के। तो जनरली एक कंज्यूमर का बिहेवियर ये होता है कि वो जो पे कर रहा है उससे ज्यादा उसको रिटर्न मिले, एटलीस्ट कम से कम तो जो वो पे कर रहा है उसके इक्वल तो उसको रिटर्न मिलना चाहिए। इसको हम कहते हैं मनी फॉर द वैल्यू। जो हम पे कर रहे हैं, हम जो पे कर रहे हैं उतना तो हमें रिटर्न मिलना ही चाहिए कम से कम। तो कंज्यूमर कभी भी किसी भी कमोडिटी को जब बाय करता है तो वो इस चीज को देखता है, इस चीज को वो कंपेयर जरूर करता है कि जो वो पे कर रहा है और जो उस गुड्स से उसको सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा, उसमें प्राइस से कंपेयर करता है कि हाँ जो वो पे कर रहा है उससे ज्यादा सेटिस्फेक्शन लेवल मिल रहा है अगर उसको, तो बाय करने का डिसीजन लेता है। इवन जब वो पे कर रहा है उसके बराबर का भी सेटिस्फेक्शन लेवल उसको मिल जाए, मनी फॉर द वैल्यू अगर उसको मिल रहा है, तब भी वो परचेस करने का डिसीजन ले लेता है। लेकिन जब वो उसको रियलाइज होता है यार मैं जो पे कर रहा हूं ना, जितने इसकी कीमत है, जितना इसका प्राइस है जो मैं इसको पे कर रहा हूं, उतना मुझे रिटर्न में नहीं मिल रहा है सेटिस्फेक्शन लेवल, तो कंज्यूमर भले उसको सेटिस्फेक्शन लेवल मिले पर उतना नहीं मिल रहा है जितने की उसकी प्राइस है, उसके पेमेंट के कम, पेमेंट उसको ज्यादा लग रहा है, तो कंज्यूमर वहां पर क्या कर देता है, वहां पर उसको बाय नहीं करता है। मैं एक एग्जांपल लेता हूं, जरा इस एग्जांपल को पहले आप समझिएगा, अच्छे से समझिएगा इस एग्जांपल को। क्वेश्चन यही है कि एक कंज्यूमर कैसे डिसाइड करेगा कि वो किसी भी कमोडिटी की कितनी यूनिट्स को बाय करे, या फिर ज्यादा प्राइस पर वो कम क्यों खरीदता है, कम प्राइस पर वो ज्यादा क्यों खरीदता है। तो ज्यादा प्राइस पे कम खरीदता है, कम प्राइस पे ज्यादा खरीदता है, ऐसा क्यों करता है कंज्यूमर, यह है मेरा सवाल। तो बच्चे इसको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल से अच्छे से हम समझते हैं। एग्जाम्पल हमारा, फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल में हम लेते हैं बच्चे, जरा समझिए इस चीज को। मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल आपको बहुत तेज प्यास लग रही है, आप कहीं बाहर गए थे और आपको वहां पर बहुत तेज प्यास लग रही है, आपका पूरा गला आपका वहां पर सूखता जा रहा है, काफी देर तक आप, क्योंकि आप बस में बैठे हुए हैं तो बस में कोई पानी का इंतजाम भी नहीं है और आसपास पानी भी नहीं है, और बस कोई आपको पता है कि एक रुकती भी नहीं है उस हिसाब से जो कि आप कहीं उतर के आप पानी पी लें, बट आपको बहुत तेज प्यास लग रही है। आप कुछ समय के बाद आपने बड़ा कंट्रोल करा अपने चीज पे, आपने सोचा चलो घर जा करके पियेंगे पियेंगे पियेंगे, या फिर बस से उतरते ही पियेंगे पानी। आप जैसे ही बस रुके आपके घर से एक दो किलोमीटर दूर, आप वैसे ही वहां पे उतरे। एग्जाम्पल समझिएगा पहले, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। जैसे ही आप वहां से उतरे, आप जैसे ही बच्चे वहां से, आप जैसे ही वहां से उतरे, आपको एक पानी वाला नजर आया। अब आपको वहां पर एक पानी वाला नजर आया तो वहां पर आप पानी लेते हैं, तो आप वो कहता है पानी वाला कि भैया बीस रुपए गिलास पानी दूंगा, एक गिलास पानी बीस रुपए का।
आपको लगेगा यार बीस रुपए गिलास, लेकिन तब भी आप क्या करेंगे, तब भी आप बाय करेंगे, उस गिलास पानी को पिएंगे, पिएंगे। क्यों? क्योंकि आपकी नीड्स बहुत ज्यादा है और हमारा जो सेटिस्फेक्शन लेवल है ना वो हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है। हमें जितनी ज्यादा जरूरत होती है ना हमें उस चीज से उतना ही मजा आता है, और जितनी कम जरूरत होती है ना हमें उतना ही कम मजा आता है। तो जितनी हमारी नीड्स होगी उतना ही हम एंजॉय करेंगे, उतना ही हमें सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा। तो हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल हमारी नीड्स पे डिपेंड करता है, और आपको इस समय नीड्स बहुत ज्यादा है तो आपको उस एक गिलास पानी सेटिस्फेक्शन लेवल भी बहुत ज्यादा मिलेगा। तो आप बीस रुपए पे कर रहे हैं लेकिन सेटिस्फेक्शन लेवल बहुत मिलेगा आपको। आपने क्या करा, बीस रुपए पे करके आपको जरूरत भी बहुत थी, आपने एक गिलास पानी पी लिया। वो कहते हैं पानी वाले जो पानी बेच रहा था, वो कहता है आपसे कि सर एक गिलास पानी और लगाऊं? आप कहोगे नहीं नहीं महंगा है यार, आप बहुत महंगा पानी दे रहे हो, एक गिलास पानी बीस रुपए का दे रहे हो। अब बताइए दूसरे गिलास के लिए उस कंज्यूमर ने मना करा, क्या उसकी नीड्स फुलफिल हो चुकी होगी एक गिलास से? इतनी तेज प्यास में एक गिलास से उसकी नीड्स क्या फुलफिल हो गई होगी? ये बताइए जरा, एक गिलास पानी से क्या उसकी नीड्स फुलफिल हो गई होगी? नहीं, फुलफिल नहीं हुई है। तब भी वो कह रहा नहीं यार महंगा है दूसरे गिलास मैं नहीं पीऊंगा। तो वो दुकान वाला कहेगा सर पहले गिलास भी तो यही था, क्वालिटी भी यही थी, पीने वाले भी आप थे, पैसा भी बीस रुपए था, अब भी क्वालिटी यही है, पीने वाले आप हैं, पैसा भी बीस रुपए, अब आपको महंगा लग रहा है, पहले ये महंगा नहीं था। क्लियर है बच्चे? तो बच्चे यहां पर आप देखें सबसे पहले कि पहला गिलास तो आपने बीस रुपए में कंज्यूम किया, दूसरा गिलास आप क्यों कंज्यूम नहीं कर रहे हो? क्या इसके पीछे ये रीजन आप फुल्ली सेटिस्फाइड हो चुके हो? ऑब्वियसली आप फुल्ली सेटिस्फाइड तो नहीं हुए होंगे एक गिलास पानी से, लेकिन आप ये रीजन दे रहे हैं कि भाई महंगा है। तो मेरा सवाल ये है, जब महंगा तो पहला वाला गिलास महंगा क्यों नहीं लगा? वो भी तो बीस रुपए का था, वो दो रुपए का थोड़ी नहीं था। मैं बताता हूं इसके पीछे क्या रीजन। दूसरे गिलास आप पानी आप नहीं पिएंगे और आप ये बोल रहे हैं महंगा है। क्यों महंगा है? क्योंकि पहले गिलास में आपका सेटिस्फेक्शन लेवल ये था, तो आपको, क्योंकि पहले ग्लास में आपकी नीड्स ये थी, तो आपको सेटिस्फेक्शन लेवल भी ये मिला, एक ग्लास पानी पिया तो। अब एक ग्लास पानी पी लेने के बाद आपकी नीड्स इतनी ही तो नहीं रहेगी, नीड्स रहेगी, मैंने कहा नीड्स नहीं रहेगी, रहेगी, बट पहले कंपेरेटिवली कम हो जाएगी क्योंकि आप एक ग्लास पानी पी चुके हो। लेकिन अब आप अगले ग्लास पानी पियोगे तो पेमेंट तो उतना ही जाएगा, प्राइस कम नहीं होता है कि मुझे कम मजा आ रहा है आप कम पैसे ले लो, अब पेमेंट तो उतना ही जाएगा, लेकिन नीड्स पहले से कम है, सेटिस्फेक्शन लेवल पहले से कम आएगा। मुझे मालूम है मुझे मजा आएगा, मुझे पता है मुझे दूसरे ग्लास पानी की नीड है, मुझे पता है दूसरे ग्लास सेटिस्फेक्शन लेवल मिलेगा, लेकिन मैं बीस रुपए पहले वाले में तो मुझे बहुत ज्यादा सेटिस्फाइड कर रहा था, लेकिन अगले वाले में, पहले में मेरा क्या था, पहले मैं प्राइस ये पे कर रहा था, सेटिस्फेक्शन लेवल ये मिल रहा था, तो ठीक है मैंने फिर इसको कंज्यूम करा। नेक्स्ट टाइम मैं प्राइस तो यही पे करूँगा, मेरी नीड्स कम हो जाएगी एक ग्लास पीने के बाद, but satisfaction level because of law of diminishing marginal utility, किसी भी कमोडिटी का कंटिन्यूअसली कंजम्पशन करोगे नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका फॉल होगा, तो नेक्स्ट यूनिट से आपका सेटिस्फेक्शन लेवल ये कम होगा। तो आपको, मैं नहीं कह रहा, मैं, मैंने ये नहीं कहा सेटिस्फेक्शन लेवल नहीं मिलेगा, सेटिस्फेक्शन लेवल आपको मिलेगा, बट अगर आप अपने प्राइस से इसको कंपेयर करें तो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल प्राइस से कंपेरेटिवली कम है, बट आपको मिल रहा है। तो हम ऐसा कोई भी चीज को बाय नहीं करते हैं जो मनी फॉर द वैल्यू ना हो। मैं, मुझे नीड भी है, मेरा मन भी कर रहा है, पर प्राइस ज्यादा है इसके लिए, मैं इसलिए मैं इसको नहीं ले रहा हूँ, क्योंकि प्राइस से कंपेरेटिवली प्राइस हाई है। पहले मैं सेटिस्फेक्शन लेवल ये मिला, अब सेकंड टाइम क्या होगा, मैं नीड तो है, जरूरत तो है, but satisfaction level because of law of diminishing marginal utility price यही पे करना पड़ेगा, सेटिस्फेक्शन लेवल क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और सेटिस्फेक्शन लेवल कम हो जाएगा तो ये मनी फॉर द वैल्यू नहीं है, जो पे कर रहे हो उससे कम मिल रहा है, इसलिए दूसरे ग्लास वाटर आप नहीं पियोगे, बोलोगे मेरा घर दो किलोमीटर दूर है, घर जाके पी सकता हूं, आप, आप चले जाओगे। आइए दूसरा एक एग्जांपल लेते हैं। इसी तरीके से अगर आप इसी एग्जांपल में अगर आप इसी तरीके से एक दो घंटे तक प्यासे आप घूम रहे हैं, आपको पानी नहीं मिला और आप बस में बैठे हुए थे, कुछ समय बाद आप बस से उतरे, स्टैंड पर आपको एक पानी वाला मिला, अगर वही ग्लास वाटर आपका एक रुपए का होता, वन रुपीज का होता, पहले ग्लास आप पीते, पिया, आप दूसरा ग्लास पीते नहीं पीते, दूसरा ग्लास भी आप जरूर पीते, दूसरे ग्लास पानी भी आप जरूर पियोगे। अब मेरा ये सवाल है, उस समय तो आपको महँगा लगने लग गया दूसरा ग्लास, अब आपको दूसरा ग्लास महँगा क्यों नहीं लग रहा है? क्योंकि ये चीज प्राइस पे भी डिपेंड करती है। क्यों देखिएगा, अब आप क्या कर रहे हो, अब आप पे ये कर रहे हो, अब आप पे, अब आप पे ये कर रहे हो, क्लियर है?
अब आप पे, आप प्राइस आपका बिलो है, फर्स्ट सेटिस्फेक्शन लेवल ये मिला, सेकंड टाइम मुझे पता है आपका सेटिस्फेक्शन लेवल कम मिलेगा, क्या अब law of diminishing marginal utility apply नहीं होगा? अब सेकंड ग्लास से कम मजा नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। सेकंड ग्लास पियोगे तो पे यही करोगे तो बट आपका सेटिस्फेक्शन लेवल ये रहेगा। तो लेकिन सेकंड से कम हुआ बट प्राइस तो सिर्फ एक रुपए ही है, सेकंड ग्लास से कम मजा आ रहा है, पहले कंपेरेटिवली में मजा आ रहा है, लेकिन एक रुपए से कंपेयर करूं तो एक रुपए के कंपैरिजन में ज्यादा आ रहा है, प्राइस लो है, तो क्यों मेरे मनी फॉर द वैल्यू मैं रिसीव कर रहा हूं। बीस रुपए कंपैरिजन में मनी फॉर द वैल्यू नहीं आ रहा था, बट एक रुपए के कंपैरिजन में मनी फॉर द वैल्यू आ रहा था, तो मैं कंज्यूम करूंगा। And third glass of water, तीसरे ग्लास प्यास तो लग बहुत तेज लगी हुई थी, तीसरे ग्लास पानी ले लेते हैं, क्या फर्क पड़ता है यार, एक रुपए तो कीमत है। मेरा कहने का मतलब है अगर मैं तीसरे ग्लास से अगर मुझे कम मजा भी आ रहा है तो भी तो price money for the value में रिकवर कर ही पर पा रहा हूं। तो बच्चे लॉ ऑफ डिमांड में क्या समझ में आया? हाई प्राइस पर आपको सेटिस्फेक्शन लेवल हाई रखना होता है, इसके लिए आप कम यूनिट का कंज्यूम करोगे, और लो प्राइस पर आप अपने सेटिस्फेक्शन लेवल को आप लो तक भी लेके गए तब भी मनी फॉर द वैल्यू रहेगी, इसलिए आप ज्यादा यूनिट का कंजम्पशन कर सकते हो। तो law of diminishing marginal utility में आपने क्या सीखा है? Law of diminishing marginal utility में बच्चे आपने क्या सीखा है, जरा आप मुझे ये बताएं। Law of diminishing marginal utility में ये सीखा आपने कि कम यूनिट पे हाई सेटिस्फेक्शन लेवल होता है, और जैसे जैसे आप किसी भी कमोडिटी कंजम्पशन कंटिन्यू करते चले जाते हो तो नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपको लास्ट यूनिट के कंपेरेटिवली आपका क्या हो जाता है, कम हो जाता है। नेक्स्ट यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल आपका लास्ट यूनिट के कंपेरेटिवली में क्या हो जाता है बच्चे, कम हो जाता है। और जितने ज्यादा यूनिट का कंजम्पशन करोगे आपका जो ईच यूनिट से मिलने वाला सेटिस्फेक्शन लेवल लास्ट के कंपेरेटिवली में कम होता चला जाएगा। तो इसलिए हाई प्राइस पर, और एक कंज्यूमर का ये बिहेवियर है, कंज्यूमर जो पे करता है और जो रिसीव करता है इसमें हमेशा कंपेयर करता है। जो वो पे कर रहा है उससे ज्यादा अगर उसको मिल रहा है तो जरूर बाय करेगा, जो पे कर रहा है कम से कम उसके इक्वल ही मिल रहा है तो भी बाय करेगा, जो पे कर रहा है अगर उससे कम मिल रहा है तो फिर वो उसके लिए लॉस का हो गया, भले उसको मजा आ रहा है, उसको नीड भी है, बट पेमेंट से कम है। आज आप समोसे खाते हैं, ये समोसा हजार रुपए का हो जाए, आप खाना बंद कर दोगे। क्यों? हजार रुपए का होने का मतलब ये नहीं कि आपका समोसा खाने का मन नहीं कर रहा है, मन तो कर रहा है, पहले जितना ही कर रहा है, उतनी ही नीड्स है, उतना ही सेटिस्फाइड करेगा। लेकिन अपने सेटिस्फेक्शन लेवल को थाउजेंड रुपीज से कंपेयर करोगे तो थाउजेंड रुपीज ज्यादा ज्यादा है। वही समोसा दस रुपए का है तो आप एक कंज्यूम करेंगे, क्योंकि आपका जो नीड्स है उसके अकॉर्डिंग दस रुपए ठीक है। वही समोसा दो रुपए है तो आप एक या दूसरे में आपको कम भी मजा आएगा, चलेगा, क्योंकि पेमेंट कौन सा बहुत ज्यादा दे रहे हो, दो रुपए तो दे रहे हो। तो बच्चे जब प्राइस हाई होती है ना तो सेटिस्फेक्शन लेवल मिलता है। सेकंड टाइम प्राइस तो कांस्टेंट रहता है, ये पे करना है, बट आप और कंज्यूम नहीं कर सकते क्योंकि आपका satisfaction level because of law of diminishing marginal utility आपका सेटिस्फेक्शन लेवल क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा।
तो कम होगा, बट वो आपको चाहिए, नीड तो है, मिल तो रहा है, बट प्राइस से कंपेरेटिवली कम है, मनी फॉर द वैल्यू नहीं है, इसलिए आप सेकंड यूनिट का कंजम्पशन नहीं करोगे। तो हाई प्राइस पर लेस यूनिट का कंजम्पशन करा है आपने। और जब बच्चे आपका, और जब बच्चे आपका प्राइस लो है तो आपका सेटिस्फेक्शन लेवल ये मिला, देन अगर आपका नेक्स्ट से कम भी मिल रहा है बट प्राइस से कंपेरेटिवली से आपका ज्यादा है तो कंज्यूम करना बनता है, कंज्यूम करोगे थर्ड से भी, फोर्थ से भी, फिफ्थ से भी। तो लेस प्राइस पर आप ज्यादा कंज्यूम कर सकते हो, क्योंकि अगर आपका सेटिस्फेक्शन लेवल फॉल भी होता जा रहा है बट प्राइस से comparatively money for the value है, तो इससे आपको लॉस नहीं हो रहा है। तो कहीं ना कहीं हम हाई प्राइस पर कम क्यों बाय कर रहे हैं, क्योंकि सेटिस्फेक्शन लेवल को प्राइस के इक्वल रखना पड़ता है, तो हमें कम यूनिट का बाय करेंगे, ज्यादा हम बाय करेंगे तो law of diminishing marginal utility apply होगा, नेक्स्ट से कम मिलेगा। लो प्राइस पर हम ज्यादा क्यों कंज्यूम करते हैं, क्योंकि अगर हमारा सेटिस्फेक्शन लेवल कम भी हो रहा है because of law of diminishing marginal utility, price comparatively ज्यादा ही है, तो हम ज्यादा कंजम्पशन कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं law of diminishing marginal utility का रोल है। हाई प्राइस पर लेस यूनिट कंज्यूम करते हैं और लो प्राइस पर ज्यादा यूनिट का कंजम्पशन कर लेते हैं। क्लियर है बच्चे, समझ में आया आपको? इसी चीज को बच्चे हम एक थ्योरी में पढ़ते हैं। तो क्वेश्चन क्या था हमारा? हमारा क्वेश्चन ये था, explain the causes behind law of demand और why is there inverse relationship between price of the commodity and its demand. तो बच्चे क्या है, आ, क्यों किसी कमोडिटी की प्राइस और उसकी डिमांड में इनवर्स रिलेशन होता है, लॉ ऑफ डिमांड के पीछे क्या रीजन है, या फिर आप कहें तो आप हाई प्राइस पर आप लेस क्वांटिटी क्यों बाय करते हो या लेस प्राइस पर आप ज्यादा क्वांटिटी क्यों बाय करते हो, ये है। तो ये इसके पीछे रीजन क्या है, law of diminishing marginal utility. तो क्या कहता है, law of diminishing marginal utility. This law states that when a consumer consumes more and more units of a commodity, marginal utility derived from successive unit goes on decreasing. तो सबसे पहले आपको diminishing marginal utility को एक्सप्लेन कर रहा है, जो कि हमने ऑलरेडी चैप्टर नंबर 1 में डिस्कस किया था। तो this law states that when a consumer consumes more and more units of a commodity, marginal utility derived from successive unit goes on decreasing. If he gets more satisfaction, ज्यादा satisfaction मिल रहा है, he will pay more, and if he gets less utility, he will buy at a lower price. अगर उसको कम सेटिस्फेक्शन में मिल रहा है तो वो कम पे करने के लिए रेडी होगा। Since additional units give him lesser utility because of law of diminishing marginal utility, आपका एडिशनल यूनिट कम सेटिस्फेक्शन लेवल देगा, he will buy additional unit only at lower price. वो लोअर प्राइस पर ही बाय कर पाएगा। And this is the law of demand which states that demand for a commodity is more at lower price and less at higher price. Clear है बच्चे, समझ में आ गया आपको? तो ये हमने पहला रीजन पढ़ा, ये हमारा जो है ये रीजन क्या है हमारा फर्स्ट है। तो लॉ ऑफ डिमांड अप्लाई होने के पीछे रीजन नंबर फर्स्ट हमारा क्या है, Law of diminishing marginal utility. तो बच्चे ये फर्स्ट रीजन है। क्लियर है?